नमस्कार रोक्ठोक पन्राप्टर स्वागत मी डॉक्टर उदय निर्वुलकर प्रेक्षकों गेलाकाई द्युसा पासूर जवारलाल नेरू विद्धापिटात मन्जे जे नियो मदे जेकाई घरते त्यावरूने गोश्टस्पष्ट होती है भारतिय विद्धापिटा है आता शिक्षणाचे नवे तर राजकारानाचे अड्डे बनत चालेद। जंग रहेगी, जंग रहेगी, भारत के टुक्डे होंगे, इंशाल्ला, इंशाल्ला, आशा घोश्टना तेवी देना दालोते है तर खून से तिलक करेंगे, गोलियों से आर्ती करेंगे, आशी नारे बाजी देखिला एकालाली हुदी जे न्यू विद्ध्यापीट मंजे गलिच्छा राजकारनाचा आणि विचार स्वातंत्रयाचा गल्चे पीचा उधारन होता कामाने अशीच अपचिभूमिकाय अब एक्ट्वी सतंत्रयाचा दर्पई नको आणि सत्तेचा माज नको या दोनी गोष्टिनचा आतिरेक घातक चाय सत्तेचा माज आले अंतर काय होता ते पत्याळा हाउस मरे पाहला मेला भाजप विचारदारेशी संबन्दित वकिलानी पत्याळा हाउस कोर्टाथ कनाईया कुमार वर हल्ला केला हे आमचा घसर लेला व्यवस्थेच अणि सत्तेचा माज आलेचा निदर्शक है एक दान अवे तर दोन दोन वेला देशद्रवाचा आरो पीवर हल्ला होतो अनि तो सुधा कोर्टाथ होतो योड़ाच तवे तर मीडियाला अनि कनाईया कुमार चा समर्थका नाही या वकिलानी टार्गेट केला त्याच वड़ी काईदानी सुधाश्थेची जबाबदारी असनारा दिल्ली पोलिसानी दिवल बगयाची भूमेका गेतली कीतर लाचरीची हद नवेका देशप्रेमाच्या सर्डिबिकेट्ची छपाई ही जशी एका पक्षयाची और विचारधारेची मक्तेदारी नाही तसच अभिवक्ति स्वातंतर अचानी पोरोगामित्वाचा ठेका देखिल कोणा एका संस्थेला आणी एका पक्षयाला दिलेला नाही वकिलांचा कालाय वेशात्या या गुंडांचा वर्तन मन्जे संपूर्ण वकिली पेशाचा वर्तन जरी नसल तरी अशा प्रकारेच वकिलांचा आईदा हाता घेण हा देखिल एक प्रकारचा देश द्रोहस नवे काई कनहिया कुमार आपले बाशनाद स्वातंतर विर सावर करांचा देशबक्ती बदल प्रश्टचिनन दिरिमान करतो है त्याची भूमिका करचित कोड़ा आमान्य होना रही नाई पर मनुन त्याला बोलूस दियाईचा नाई कोट्टा त्याला मारहान कराईची हे योग्या आएका कायदानी सुवस्ता राखना दिल्ली पोलीस अपईशी ठरलेतका डाव्या विचारांचा आडून खरच देशब्रोही कारवाया होताईतका सरकार देकिली विद्यांधारवर कारवाई करताना अतिरेक करताईका अडिया सग्ल्यावर अमसे पंतप्रदान नरेदर मोधी गपकायद या सरका संग्य प्रटनांचा वेग्याद अच्या खास रोक टोक कारेकमाद सत्येचा अतिरेक सत्येचा आतिरेक या कारेकमाद आज अपला बरबरेत अड़ोकेट अमित मेता भारतीय जनता पक्षा चा लीगल सेल चे मुंबई से प्रमुकेट अड्यक्षा है अमित मेता जी अपले स्वागत अपले वरबरेत भारतीय जनता पक्षा चे राष्ट्रिया उपाद्यक्ष शाम जाजु शाम जाजू दिल्ली मदू या कारेकमाद सहबागी होता है शाम जी अपले या कारेकमाद स्वागत सुरेश भटेवरा चेश्चा राजकी है विशलेशक और पत्रकार देट सा तीन दशकान पेक्षा जासता अनुबह असलेले सुरेश भटेवरा या कारेकमात सहबा गरते हैं सुरेश जी अपले ही स्वागत त्याज बरोर अपले ही सोबाता है जी मीडिया चा मध्यप्रदेश अनी 36 गाड या वृत्त वाहिनी चे संपादक दिलिप तिवारी दिलिप तिवारी जी आपका इस प्रोग्राम में स्वागत है जाब सत्तेचा आतिरेग याचे जे दोर भागे ते अतला पहला जो मुद्धा है तो मंजे एक प्रकारे वकिलानी अश्या प्रकार्चा कृत्य करना अरोपिला मारहान करना हे कित्पत योग है दोस्तमुद्धा अपन चर्चार गेडा वकिलानी काईदा हता गेण हादेखिल देश द्रोहत्स नवेका अपन थेट जाविया दिलिप तिवारी एंचकडे दिलिप तिवारी आप पिछले कई दिनों से जेन्यो हो या पतियाला हाउस हो या दिलि की जो गतिवी दिया है उसके ओपर एक बारकाई से नजर रखे हुए है बताइए कि पतियाला हाउस कोर्ट में जो हुआ उसकी असलियत क्या है जो सामने आया वो तत्य है क्या उसके पीछे भी कोई ऐसी चीजे है जो आज तक मीडिया में आई नहीं है दिल्ब तिवारी जी क्या कहेंगे देखिए उद्यजी सबसे पहले मैं यह बताना चाहूँगा कि इस पहलू को अगर आप देखे तो दो पक्ष है एक तो यह जो भारत की आजादी के खिलाफ अगर आप जाके कोई सवाल उठाते हैं तो वो सुविकारे नहीं है दूसरी बात अफजल गुरू अगर आतंकी के तोर पर उसको सजा दी गई है भारती समविधान के तहट तो उसको आप शहीद बताकर ग्लोरिफाई नहीं कर सकते हैं और भारत की बरबादी के लिए नारे नहीं लगा सकते हैं अब वो कौन लोग हैं? यह जाज का विशा है पुलिस करेगी और अदालत उस पर अंतिम फैसला करेगी लेकिन दूसरा यह सवाल कि लोगतंत्र में जिसको आप चौथा खंबा कहते हैं लोगतंत्र का भारतिय मीडिया भारतिय मीडिया को दिल्ली के अंदर सुप्रीम कोर्ट से महचंद कदमों की दूरी पर पटियाला हाउस के अंदर वकीलों के दौरा अगर इस तरह से उन पर हमला किया जाए यह जाच का विशा है कि वो लोग किस पार्टी से जुड़े हैं यह जाच का विशा है कि विचारधारा उनकी क्या है लेकिन सवाल यह है कि क्या पत्रकारों को अपना काम नहीं करने दिया जाएगा सुप्रीम कोर्ट इस पूरे मामले पर अगर आप कहें नजर रखे हुए हैं वहाँ पेटिशन फाइल्स हो रही हैं वहाँ सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक बगाइदा कमेटी भेजी गई मैं यह कहना चाहता हूँ कि भारतिये लोकतंत्र में अगर पत्रकारों को अपना काम करने की आजादी नहीं होगी वो भी दिल्ली जैसी जगह में तो आप यह यकीनन मानिए कि अगर ये पूरा पूरा अगर आप इसको कहें कि ये रोक फैलता है तो पूरे देश में जाएगा और ये देश के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा लेकिन हम कभी भी किसी भी आतंकवादी गतिविधी का समर्थन करने वाले का समर्थन नहीं करेंगे एक मीडिया के प्रतिन्दी होने के नाते चैनल कोई हो, अख़बार कोई हो, व्यवस्था कोई हो लेकिन सरकार कोई हो, इससे हमको कोई फर्क नहीं पड़ता हमारी जिम्मेदारी है कि हम पत्रकार के तौर पे निश्पक्ष रिपोर्टिंग करें हम किसी पार्टी के प्रवक्ता नहीं है, हम किसी सरकार के नुमाइंदे नहीं है लेकिन हम इस देश में पत्रकारिता की उस धारा को हम आगे बढ़ा रहे हैं जो स्वतंतर और निश्पक्ष पत्रकारिता की बात करती है तो जाहिर है अगर मीडिया पर आप हमला करते हैं चोथा अगर आप पिलर जिसों कहते हैं कि पूरी लोकतंतर के हिसाब से अगर आप देखें और दिल्ली पुलिस अगर मूख है और वहाँ पर वकील जिन पर जिम्मेदारी है कि वो नियाय दिलाने की प्रक्रिया में सहयोगी होंगे वो आरोपी बन जाएंगे वो कानून हाथ में ले लेंगे और कोर्ट के अंदर तो ये बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है क्या कहेंगे जो दिल्ली की पुलिस है क्या वो एक मुक मुक सम्मत्ती के जरा वहाँ खड़ी थी क्या ये जन भावना थी या कानून का पतन कानून के दाइरे में ही रहके हुआ है देखे जन भावना के आवरण में अगर आप पुलिस के बंदे हुए हाथों को देखें और पुलिस की लाचारी को देखेंगे या पुलिस के नकारेपन को देखेंगे तो सब सामने हैं पुलिस को अगर इंस्ट्रक्शन मिले हैं कि वहाँ पर चाहे कोई आरोपी हो चाहे कनहिया कुमार हो या कोई भी व्यक्ति जिस पर आरोप लगे हैं कि उसने देश द्रोही गतिविधियों से जुड़े हुए नारे लगाए हैं या देश की आजादी के खिलाफ बयानबाजी की है देश को तोड़ने की बात की है ये जाच पुलिस करेगी ये कोड में सुबूत पेश करेगी इस पर चर्चा होगी इसमें बहस होनी चाहिए ले लेकिन वो पुलिस मुखदर्शक है जो दिल्ली पुलिस के कमिशनर हैं अगर वो मुखदर्शक हैं उनको इस पश्ट इंडरेश दिया गए थे सुप्रीम कोड की तरफ से कि आपको किसी भी व्यक्ति को जो इस मामले में आरोपी है या मीडिया जो अपनी निश्पक्ष भ बबाकर उसमें देशभक्ती नहीं पैदा कर सकते आप देश का जज़बा तब पैदा करेंगे जब ये पूरी व्यवस्था में आएगा आप किसी से सर्टिफिकर्ट नहीं मांग सकते कि आप देशभक्त हैं कि नहीं है क्योंकि वो देशभक्त है इस देश में पैदा इस देश में पढ़ाई किया है, इस देश में वो काम कर रहा है आप कुछ लोग भटक जाते हैं, उनको रास्ते पर लाने के हजार तरीके हो सकते हैं उस पर बहस हो सकती है लेकिन आप किसी को अदालत में गोसने सा रोकेंगे अदालफ के अंदर पत्रकारों से मारपीत करेंगे या आप ये कहें कि दिल्ली पुलिस लाचार थी इतनी भीड़ थी तो फिर आपको अगर लाचार है तो फिर आपको उस कुरसी पर बैटने का अधिकार नहीं है अगदीप परखड जला आपन मंटो स्पष्ट वक्ते पना जे जाल जो हुआ जैसे हुआ इसका पूरा बयाँ आपने किया है दिलिप्तिवारी आप जरूर बने रहे हैं आगले कुछ सवाल लेके मैं आपके पास आओंगा शाम जाजू अपले बरवरेट शाम जाजू ये भारतिये जरता पक्षाचे राष्टिये उपाद देख्षेद शाम जाजू नेमका काय होता है है हैदरबाद मदे रोहित वेमुला तेचा अधी FTI आया है आणि आपा या टिकानी कनहिया कुमार वकिला नी जाचा संबंद थेट भारतिये जरता पक्षाचा विचार धारेशी आए तेनी आपले आप काला कोटाचा रंग भगवा का केला तेनी इतक्या निर्मम पने मीडियालाच टार्गेट केला कनहिया कुमारलाच मारला तुमाला न्याय देवतेचा डोल्यावर ची बादलीली पट्टी काड़ून तीजा डोल्यावर गोगल चड़वाईचा जे तुमी सत्य मांता तेच तुमाला दाखवाईचा तेच तुमाला सत्य मांता ठासवाईचा आज तुमचा हेतुन बदल शाम जाजू, अरोप निर्मान जालेद, कई शंका निर्मान जालेद, यचा कारण तीन घटना विद्धा पिटान मदल्याँ, हैदरबाद, FTII अड़ी जेन योग, काई सांगल, तुम्ही सत्यचा अतिरेक करता है शरवात प्रथम, अप लिए या अब्जेक्शन ला मैज़ा ऑप्जेक्शन है आपन जो अरोप केला है कि दिल्ली चा पटियाला हाउस मदे, भारतिये जंता पार्टी चा वकिलान नी ट्या कनहीया कुमार ला माराण के ली य fırचा वर्ज माज़ा ऑप्जेक्शन है आशा प्रकारे वकील असो वा कुणी सामान्य नागरी कसो कुणी काईदा हता दियोन त्यावर अपनस तेचा वद निरने करनार आणि न्याय व्यवस्तेचा ठेका अपलेकडे दिलाए आशा करनेचा कोणालाई अधिकार नही आशा कुटलाई गोष्टीचा भारतिये जत्ता पार्टी समर्थन करत नही आणि कोणाला आमी करू देनार नही या देशा मदे न्याय व्यवस्ते साथी आणि या स्वातनते लड़ा साथी बलिदान केलेले आणि त्याची यातना भोगलेले इमर्जंसी मदले आमी लोक आओ त्या मुले आशा प्रकारे काईदा आताद यतला रंतर काई होतासते ये आमाला पुरुणा माहिता है आपन जा हैदराबाद चे पुने चे फिल्म इस्टिट्यूट चे आणि पटियाला आउची तुलना करता ही तुलना करने सरकी गोष्ट नाई जा देशत रोहाची गोष्ट दिल्ली मदे सुरू आए या देशात रोहाँ आमी पाकिस्तान जिंदाबाच चे नारे लओ या देशात रोहाँ बारता के तुकडे करने के आमी गोषणा करू या देशात रोहाँ या माती रोहाँ जा éénगे का विद्यारत्यावर या सरकार सा 3-3 लाक रूपै प्रती वर्षे खर्च होतों इतका मोटा खर्च जा सरकार लायबिलिटी उचवती आए आशा ठिकानी शिक्षण गेनारे लोग या देशा स्वातंत्रेचा नावाबर आशा स्वैराचार माज़े होती उतर तो स्वैराचार कुणी चालू गेनार नाई पण त्याला हे उतर नहीं कुणी काईदा आता जियोन याचा उतर काड़ी आशा प्रकारे देश्ट्रोहाचा काम जाजू अपन तीन लाख रुपे खर्च करतो याचा आर्थ त्या विध्यापिटात ले विध्यार थ्यानी फक्त अपली विचारधाराज बोलली पाईजे अपला पसंत तेज बोलला पाईजे अपले ला आवड़त तेज बोल ला पाई जे अशी सक्ती अपन केली तर विद्ध्यापिट ही लर्दिंग आणी एक्सलेंशी सेंटरस बननार तरी कशी अपले विरोधावासी मतांचा जर अपन अदर करला शिकलो नही तर अपले देशावर कोट्या पतर्चा राज जर यही आज जे पत्रप आज जे भाष्टाचा आज जो बाट्णाचा अनुवाद आज शाम जाजू माजा आईकुन गया आज कनहया कुमार चा भाष्टाचा जो अनुवाद आले लाए त्याचा सावर करान बदल काई वक्त अव्याए निश्चिता सावर कर प्रेमिननाती दुखावनारी आज याद काई शंकाच नाई परन्तु त्या करता त्याला मत व्यक्त करू न देने या पेक्षा त्याचा मताना खोडून दुसरी चांगली मत अधिक सक्षम पड़े माणने हा मार्गा न आउता का आज तुमी सांताई की ते वक्त अमचे न आउते मग ते वक्त वक्त होते कोडाचे दिल्ली पोलीस भग्याची भूमी का का गर्योता त्या वक्त अमचे शनद रब्द केली जावी अशी मागनी भाजपचा दिल्ली यूरिट तरफे क्या भाजपचा तरफे कावर केली केली नाई शाम जाजू स्वातंत्रयाचा नवा खाली जी चोविस्तास रहा एक पाउल पुढे